हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं एक बहुत महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन दोस्तों SSC GD एग्जाम को लेके। मैं जानता हूं कि आपको मालूम है कि नोटिफिकेशन निकल चुका है, लेकिन मैं चाहता हूं दोस्तों कि अगले पांच मिनट के अंदर आपके लिए जो भी क्रिस्प बातें हैं SSC GD को लेकर, एक एक बात जो महत्वपूर्ण है, हमें बहुत लंबा वीडियो नहीं बनाना है, straight forward to the point, वो सारी बातें जो आपको ध्यान होनी चाहिए SSC GD एग्जाम को लेके। तो पहली चीज, जैसे कि आपको मालूम है नोटिफिकेशन आउट हो चुका है बहुत अच्छे तरीके से, लेकिन कब क्या होगा, टाइमिंग क्या है, डेट क्या है, वो सारी चीजें आपके लिए। सबसे पहली चीज दोस्तों, date of submission of online examination. अगर आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन करना है तो आपके पास 17 जुलाई से डेट चालू थी जो 31 अगस्त तक है, लेकिन लास्ट डेट का इंतजार बिल्कुल ना करें। अभी जैसे ही ये वीडियो समाप्त होता है फॉर्म जरूर भर लें। Last date and time for receipt of online examination, दोस्तों रात को 11:30 बजे तक 31 अगस्त तक आप एक्चुअली फॉर्म फिल कर सकते हैं online. Last date and time for making online fee payment, अगर आप ऑनलाइन पेमेंट कर रहे हैं, मैं सजेशन करूंगा दोस्तों प्लीज लास्ट डेट का, लास्ट टाइम का इंतजार ना करें, क्योंकि बहुत सारी बार ऐसा होता है, हुआ है, लास्ट मोमेंट रात को 11 बजे आपने ऑनलाइन के लिए ट्राई किया, नहीं हो पाया, शाम को 6 बजे 5 बजे बहुत सारे लोग लगे हुए हैं, कहीं ना कहीं कोई लिंक गड़बड़ हो गई और आप रह जाएंगे। तो मेरा सजेशन ये है दोस्तों, आज भी आपके पास सफिशिएंट टाइम है, कल भी आपके पास सफिशिएंट टाइम है, प्लीज फॉर्म फिल कर दीजिए। Last date and time for generation of offline challan, अगर आप ऑफलाइन भरना चाहते हैं तो 4 सितंबर तक भी आप भर पाएंगे, एंड अगर आप चालान से भरना चाहते हैं तो 7 सितंबर तक भी भर पाएंगे। तो ये कुछ ऐसी डेट थी। Schedule for computer based examination अभी तक फाइनल नहीं हुआ है। मेरा ऐसा मानना है कि अगर, अम, जुलाई में, अगस्त, सितंबर तक अगर फॉर्म भरे जाते हैं, 2 महीने और अगर हम छोड़ दें, शायद अक्टूबर एंड या नवंबर मिड तक एग्जाम होने चाहिए। तो आपके पास पर्याप्त समय है एग्जाम की तैयारी करने के लिए, तो लग जाइए, जुट जाइए, तैयारी शुरू कर लीजिए। इसके बाद अगर मैं बात करूं दोस्तों तो 4 स्टेजेस में ये एग्जाम होता है, 4 चरण होते हैं एग्जाम के। सबसे पहला चरण है आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन, जो एक्चुअली ऑनलाइन एग्जाम है, जिसकी एक्चुअल तैयारी करनी है। बाकी वाली जो चीजें हैं दोस्तों वो तो लगातार 24 घंटे आप तैयारी कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करते जाएंगे, कुछ स्टैंडर्ड के लिए, कुछ दौड़ लगाने के लिए, मॉर्निंग इवनिंग कहीं ना कहीं आप दौड़ेंगे। लेकिन जिसकी एक्चुअल तैयारी करनी है, जो एक्चुअल कंपटीशन है, जो आपको एक मुख्य बाधा को निकालना है, वो है दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। इसके बाद 2 और एग्जाम होंगे दोस्तों, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और स्टैंडर्ड टेस्ट। क्या डिफरेंस है दोनों में अभी कुछ देर में बताएंगे। और लास्ट में होगा आपका डिटेल्ड मेडिकल एग्जामिनेशन, जिसे हम डीएमई कहते हैं।
ऑब्जेक्टिव एग्जाम की बात करें तो दोस्तों आपके लिए चार चरण हैं और उन चार चरण में जो पहला चरण है उसके अंदर फिर से चार पार्ट्स हैं, चार टाइप्स हैं जिनकी आपको तैयारी करनी है। दोस्तों Digital tyari पे SSC GD का कंप्लीट कोर्स भी कराया गया है, पेड कोर्स हम बहुत जल्दी लेके आने वाले हैं, बस आप कुछ दिनों का इंतजार करिए। SSC GD होगा Digital tyari का पहला पेड कोर्स और बहुत जल्दी आप तक हम पहुंचेंगे, बस कुछ ही दिनों की बात है। बात करते हैं दोस्तों एग्जाम की, तो जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग, ये आपके लिए रीजनिंग का एक सेक्शन रहता है। General knowledge and general awareness, ये आपको जीके, जीके जीएस कुछ भी कहते हैं उसका एक सेक्शन रहता है। मैथमेटिक्स बहुत बेसिक सी रहती है और इंग्लिश और हिंदी, तो इंग्लिश या हिंदी में से एक ही करना है। वापस सुन लीजिए अच्छे से, आपको पता होना चाहिए, या तो इंग्लिश या हिंदी, एक लैंग्वेज को सेट करना होता है। पहला, दूसरा, तीसरा ये पेपर तो इंग्लिश और हिंदी बाइलिंगुअल मिलेंगे आपको, यानी मैथ्स, मैथ्स यानी अंग्रेजी में भी क्वेश्चन आएंगे, आप उनकी लैंग्वेज चेंज करेंगे तो हिंदी में भी प्रश्न आएंगे, लेकिन सब्जेक्ट हिंदी या सब्जेक्ट इंग्लिश उनमें से एक चूज करना पड़ेगा। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों SSC GD का सिलेबस। तो आपको पता होना चाहिए, मैंने कहा अभी आपको कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम CBE जो होगा उसमें चार अलग-अलग पार्ट्स हैं, चारों ही 25-25 मार्क्स के हैं और 25-25 क्वेश्चन रखते हैं, यानी एक क्वेश्चन एक मार्क्स का है, यानी आपको तैयारी करनी है। ये 100 मार्क्स के लिए आपके पास कुल 90 मिनट हैं। 90 मिनट 100 क्वेश्चन, बहुत भारी लेवल नहीं रहेगा, लेवल ऑफ एग्जाम बहुत आसान रहता है, इसलिए बहुत ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। चलिए कुछ और आगे बढ़ते हैं दोस्तों। क्राइटेरिया अगर टेस्ट का चाहिए आपको, जिसे हम कहते हैं फिजिकल एफिशिएंसी, कितने एफिशिएंट हैं आप दोस्तों, तो मेल कैंडिडेट 5 किलोमीटर 24 मिनट के अंदर होना चाहिए, यानी अच्छी स्पीड है ये। फीमेल कैंडिडेट्स अगर दौड़ रही हैं तो 8.5 मिनट में 1.6 किलोमीटर यानी 1600 मीटर की दौड़ लगानी है फीमेल को। प्रेग्नेंट वुमेन जो हैं वो ये एग्जाम नहीं दे पाएंगी, यहां डिस्क्वालीफाई हो जाती हैं, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट उनके लिए नहीं बना है। अगर मैं बात करूं एक्स सर्विसमैन को, तो अगर वो शॉर्टलिस्ट हो जाते हैं तो चूंकि वो एक्स सर्विसमैन है वैसे भी, तो उनको ये PET पीएसटी देने की आवश्यकता भी नहीं है। और आगे बात करते हैं दोस्तों पीएसटी, फिजिकल जो स्टैंडर्ड टेस्ट होता है उसमें ध्यान रखना है आपको, हाइट और चेस्ट देखी जाती है। मेल की हाइट चाहिए हमें 170 सेंटीमीटर और उसका चेस्ट चाहिए 80 सेंटीमीटर। यहां 80 बाई 5 का मतलब है जब आपने पंप्ड इन कर रखा है, यानी कि आपने सांस फुला रखी है, सीना फुला रखा है, तो वो जो डिफरेंस आना चाहिए बिना सांस के और सांस के, वो 5 सेंटीमीटर्स का आना चाहिए। फीमेल का चेस्ट टेस्ट नहीं होता है, उनका सिर्फ हाइट होता है और उनकी हाइट चाहिए 157 सेंटीमीटर्स। ये बेसिक मिनिमम है जो एलिजिबिलिटी आपको क्रॉस करनी जरूरी है। Weight as per height as per जो आपका रहेगा एज पर उसके अकॉर्डिंग दिया जाएगा, जो कि आपको लिखा हुआ है कि जो स्टैंडर्ड होते हैं उसी के, जो आपकी एज है और जो आपकी हाइट है उसके अकॉर्डिंग आपका सही वेट होना चाहिए, वो वहां पे चार्ट बना हुआ रहता है। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों तो DME that is जो पूरा के पूरा मेडिकल एग्जामिनेशन होना है वो आपका इसी तरीके से होना है, सिक्स बाई सिक्स आईज होनी चाहिए आपकी। तो ये कुछ basic information, important information, to the point information लेके आए हैं आप लोगों के लिए। बस यही कहना चाहेंगे कि तैयारी करिए, बहुत अच्छे से तैयारी करिए। आप सभी के लिए SSC GD का एग्जाम सामने है। Digital tyari एक बहुत जल्द कोर्स लाने वाला है, उसका अनाउंसमेंट भी मैं बहुत जल्दी करूंगा। तो आप तैयारी करिए, हम आपके साथ हैं। धन्यवाद।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.